जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूँ bpsctre 3.0 और 4.0 एग्जाम के लिए मैं Test Series करा रहा हूँ। ये Test Series नंबर आपका 6 का ये part-2 है, इसमें आप लोगों का टोटल यहाँ पे आपका सेट कंप्लीट होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसमें हम लोग 11 नंबर क्वेश्चन से देखने वाले हैं। इसके पिछले वीडियो में मैंने आपका 110 तक लेकर करा दिया था। तो चलिए 111 नंबर बोला है, यदि sec theta minus tan theta बराबर एक्स बटे वाई है, ठीक है, तो यहाँ पे एक्स का जो मान होगा आपका 0 से बड़ा या वाई से छोटा होगा, है ना, और ये थीटा का जो मान होगा 0 से 12 और 90 से छोटा होगा और हो, तो आपको साइन थीटा का मान बताना है कि साइन थीटा का मान इसमें कौन सा साइन थीटा के लिए लागू हो सकता है, सही हो सकता है। तो चलिए देखते हैं इसको। तो देखिए हमने क्या, हमने क्या किया है कि यहाँ पे sec theta minus tan theta बराबर एक्स बटा वाई दिया है, तो हमने क्या किया है, थीटा के स्थान पे हमने 30 डिग्री रख दिया। 30 डिग्री रख देंगे, इससे हमारा काम बन जाएगा। बोला था ना थीटा का मान आपको 0 से 12 और 90 से छोटा कोई भी ले सकते हैं, तो हम 30 लेकर चेक करते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे ही हम यहाँ पे 30 रखेंगे, यहाँ पे सेक थीटा के जगह 30 भरेंगे तो सेक 30 का मान हो जाएगा दो बटा रूट थ्री, और यहाँ पे 30 रखेंगे थीटा के जगह पे तो टेन 30 का मान हो जाएगा एक बटा रूट थ्री, और एक्स बटा वाई है तो एक्स बटा वाई। यहाँ से हम अब मान निकाल लेंगे। देखिए मान निकालते हैं तो रूट थ्री एलसीएम हो गया, तो क्या हो गया टू माइनस वन हो जाएगा, और इधर एक्स बटा वाई, और यहाँ पे घट के कितना हो जाएगा एक और बटा में रूट थ्री, तो यानी एक बटा रूट थ्री जो आया आपका। अभी तिरछा तिरछी आप गुना कर लीजिएगा, चाहे ऐसे आप देख लीजिए, सामने सामने देख लीजिए, तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा एक और वाई का वैल्यू हो जाएगा रूट थ्री, तो वही हमने यहाँ पे नीचे लिख दिया है। अब यहाँ से हम अब साइन थीटा के अगर बात करते हैं तो थीटा के जगह हमने तीस लिया है तो तीस ले लेंगे, तो साइन तीस का मान कितना हो जाएगा एक बटा दो, तो साइन तीस का मान एक बटा दो होना चाहिए। तो कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन बी से देखते हैं हम सॉल्व करके, ठीक है। तो यहाँ पे y के जगह पे हमें क्या लेना था रूट थ्री, और x के जगह पे हमें एक रखना है, x के जगह पे एक, y के जगह पे रूट थ्री। अब सॉल्व करके देखते हैं ये सेटिस्फाइड हो रहा है कि नहीं। स्क्वायर से रूट खत्म तो तीन हो गया, यहाँ पे एक का स्क्वायर एक हो गया, एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, और स्क्वायर से रूट थ्री मतलब रूट खत्म हो जाएगा तो आपका आ जाएगा, यानी कि घट के ऊपर आ जाएगा दो और नीचे आपका तीन एक चार हो जाएगा। और इसको हम काटेंगे दोस्तों, काटेंगे तो कितना हो जाएगा एक बटा दो यहाँ पे आ रहा है, यानी साइन जो तीस का मान था, तीस साइन तीस का मान एक बटा दो आ रहा था ना, तो ये भी आपका एक बटा दो एकदम सेटिस्फाइड कर रहा है। तो इसलिए इस, इसके अनुसार आपका ऑप्शन जो बी है ये आपका सही हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो देखिए भाई इसका आंसर आपका हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, ये वाला बोल रहा है कि 200 से 800 तक ऐसी संख्याएं कितनी संख्याएं हैं जो न तो 5 से विभाज्य है और न ही 7 से विभाज्य है, ऐसी कितनी संख्याएं होंगी? तो 411 होगा, लेकिन कैसे होगा देखिए बताते हैं आपको।
तो देखिए इसको हमने क्या किया है, किया ये है कि पाँच से पहले विभाजित होने वाले संख्याओं की संख्या देख लेते हैं कि कई गो संख्या पाँच से विभाज्य हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 800 से कितना, आपको 200 से 800 लेना था ना, तो हम पहले 800 बटा पाँच कर लेंगे, पाँच से विभाज्य होना है, और 200 माइनस एक करके बटा पाँच कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे 800 बटा पाँच, पाँच से भाग देंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, सोलह पचासी यानी एक सौ साठ हो जाएगा। और इसको दो सौ, दो सौ को अगर पाँच से काटते हैं तो लगभग चालीस, चालीस में से वो घट, घट जाएगा तो उनचालीस हो जाएगा, यानी उनचालीस। इसको घटाने पर आपका एक सौ इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से आपका सात से विभाजित होने वाली संख्याओं की संख्या देख लेंगे तो आठ सौ बटा सात कर देंगे और दो सौ माइनस एक हो जाएगा, यानी इसको अगर हम काटते हैं तो लगभग में कट जाएगा कितना, तो आठ एकम, इसको भाग दीजिएगा तो लगभग में एक सौ चौदह आएगा, एक सौ चौदह पॉइंट कुछ कुछ आएगा तो आपका लगभग एक सौ चौदह आ जाएगा, ठीक है। और इसको भी अगर आप दो सौ में सात से गुना करिएगा, ठीक है, पहले भाग दीजिएगा दो सौ में सात से, ठीक है, तो आपका कितना आ जाएगा, लगभग में आपका आ जाएगा कितना, सौ चौक अट्ठाईस, नहीं सात दूना चौदह या बच गया साठ, सात आठ छप्पन, हाँ लगभग अट्ठाईस आ जाएगा, इसको भी कीजिएगा तो, ठीक है। यानी दोनों को अब आप घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, छियासी। इसी तरह से हम तो अब ये हमें हम निकाल दिए भाई पाँच से विभाजित होने वाली संख्या और सात से विभाजित होने वाली संख्या, अब दोनों से विभाजित होने वाला भी संख्या निकाल लेंगे, पाँच और सात दोनों से। तो इसको देखते हैं, आठ सौ बटा ये सात पचे कितना हो जाएगा पैंतीस, तो पैंतीस मतलब दोनों सात पचे पैंतीस हो गया ना, पैंतीस से कर लेंगे तो आठ सौ में अगर पैंतीस से भाग, भाग देंगे तो लगभग बाईस पॉइंट कुछ कुछ आएगा, और दो सौ में हम लगभग पैंतीस से भाग देंगे तो कितना आएगा, लगभग पाँच आएगा, और इसको घटाने पर हमारा लगभग सत्रह आ जाएगा, घटाने पर सत्रह आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सत्रह हो गया, तो हमें ये सब पता चल गया। और पाँच और सात दोनों से विभाजित होने वाली कुल संख्या अगर हम देखा जाए, कुल संख्या, तो देखिए जो पाँच से होने वाली थी आपका इक्कीस गोरा, और सात से जो होने वाली थी छियासी गो, तो पाँच और सात दोनों से जो हो रहा था इसको हमने ऐड कर देंगे, और जो दोनों से हो रहा था है ना, यानी पैंतीस से, तो सत्रह आया था ना, उसको शायद से घटा देंगे तो एक सौ नब्बे हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच और सात दोनों से विभाजित होने वाली कुल संख्या हमको एक सौ नब्बे आएगा। अब दो सौ से आठ सौ, आठ सौ तक कुल संख्या जो हमें पता हो जाएगा, तो आठ सौ, ठीक है, तो आठ सौ, दो सौ से आठ सौ निकालना था ना, तो दो सौ, आठ सौ में से दो सौ घटा लेंगे प्लस एक कर देंगे तो हमें छः सौ एक आ जाएगा, जो दो सौ से आठ सौ तक ले कुल संख्या हमें पता चल जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद क्या हो जाएगा, इसके बीच में कुल संख्या एक बढ़ा दिया जाता है, मतलब टोटल 200 से 800 के बीच में कै गो संख्या होगा, तो अगर आपको निकालना है तो दो सौ, आठ सौ में से दो सौ घटा दीजिए, एक कम हो जाता है तो एक, एक आदमी बढ़ा देता है, तो यानी छः सौ एक हो जाएगा। अब यहाँ पे टोटल की बात किया है कि 200 से 800 तक ले आपका पाँच और सात दोनों से विभाजित नहीं होने वाली संख्या निकालना था, तो यहाँ पे छः सौ एक था ना जो आया था, और हमें ऊपर कितना आया था, सात और पाँच से दोनों से विभाजित नहीं होने वाली कुल संख्या एक सौ नब्बे आया था, और इसको घटाने पर हमें ये चार सौ ग्यारह हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो चलिए आपका यही आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा चार सौ ग्यारह, ठीक है। तो ये देखिए एक सौ बारह हो गया। अब एक सौ तेरह नंबर की बात कर लेते हैं। तो चलिए एक सौ तेरह नंबर क्वेश्चन क्या बोला है इसको पढ़ते हैं। तो देखिए एक सौ तेरह नंबर बोला है कि कोई ऋण जो है, मतलब कोई कर्जा जो है, साधारण ब्याज की दर से चार प्रतिशत वार्षिक दर से चार वर्ष के पश्चात कितना आठ सौ अड़तालीस रुपया दे है, माने देना है। समान वार्षिक किस्तों में भुगतान किए गए कितनी धनराशि किस्त की निर्धारित होगी, ये बताना है आपको, ठीक है। तो देखिए समान वार्षिक किस्त जो निकालना है ए गुने दो सौ है ना, और बटा एक्स इंटू दो सौ plus x minus one into R, ये इसका एक ट्रिक है, है ना, फार्मूला है। ये जो है उसका मिश्रधन दे रहा था कितना आपका आठ सौ अड़तालीस रुपया, ठीक है। और ये दो सौ ऐसे लिख दिया गया। एक्स जो था कितना दिया था चार परसेंट है ना जी, और एक्स का जो मान चार वर्ष के लिए दिया था ना वो लिख दिए हम, तो यहाँ दो सौ और प्लस यहाँ पे देखिए एक्स की जगह चार माइनस एक करेंगे तो तीन हो जाएगा, तीन वर्ष, और यहाँ पे आर के जगह पे चार परसेंट दिया था। इसको अगर आप, आप सोल्व करते हैं, काटते हैं, चार से इसको काटेंगे तो दो सौ बारह हो जाएगा, और यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं तो दो सौ चार तीन बारह, दो सौ बारह हो जा रहा है, दो सौ बारह से दो सौ कट गया, दो सौ बारह से दो सौ बारह कट गया, तो दो सौ आंसर आ जा रहा है। तो भाई इसका आंसर दो सौ हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका दो सौ, ठीक है। आगे बढ़िए, ये देखिए सवाल, ये देखिए सवाल बोल रहा है कि एक कूलर का अंकित मूल्य कितना है, बत्तीस सौ रुपया है। वह नगद दस, पाँच बटा दस, तीन बटा बीस, एन बटा तीस शर्तों पर खरीदा जा सकता है। यदि रुपए का भुगतान पंद्रहवें दिन किया जाए तो कितने रुपए छूट मिलेंगी और कूलर, कूलर कितने रुपए में बिकेंगी। चलिए देखते हैं इसको। तो देखिए इसका सॉल्यूशन हम कैसे किए हैं। देखिए चूंकि भुगतान पंद्रहवें दिन बाद करना था और बट्टा का जो शर्त है कितना था, तीन बटा बीस लागू होगा अगर पंद्रहवें दिन की बात हो रही है तो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीन बटा बीस कैसे आप इसको पंद्रह, पंद्रह परसेंट अगर आप निकालते हैं, परसेंट बता मतलब सौ करते हैं तो पाँच तीन पंद्रह और बीस पच्चीस सौ, पता चल गया ना पंद्रह परसेंट के हिसाब से तीन बटा बीस। आगे देखिए बट्टे का अगर राशि, बट्टे की राशि देखा जाए तो बत्तीस सौ जो दिया था ना आपका, बत्तीस सौ रुपये जो दिया था उसका कितना हो जाएगा, तीन बटा सौ हो जाएगा, तीन बटा सौ हो जाएगा। आप बुक में देख लीजिए, इसमें बोला था ना आपका तीन बटा कितना हो जाएगा इसका, सौ हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि उसमें आपका क्वेश्चन में बोला था, क्योंकि दिया है बत्तीस सौ अंकित मूल्य दिया था ना इसके हिसाब से। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ये दो शून्य से दो शून्य खत्म, और ये बत्तीस में तीन से गुना कीजिएगा तो छियानवे हो जाएगा। अब यहाँ पे कूलर का जो विक्रय मूल्य निकालना था तो बत्तीस सौ में से ये छियानवे माइनस हो जाएगा तो आपका हो जाएगा इकतीस सौ चार रुपया, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया आपका इकतीस सौ कितना आया था आपका, छियानवे रुपया वो आया था, ठीक है ना, छियानवे रुपया इसका छूट मिलेगा और कितना में बिकाएगा तो इकतीस सौ चार रुपया, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल देखते हैं, ये वाला देखिए, बोल रहा है कि 12 सेंटीमीटर, 16 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर भुजा वाले एक परित्रिज्या बताएं। परित्रिज्या बताना है आपको इतना का। चलिए देखते हैं इसको। तो देखिए एक समकोण त्रिभुज की बात किया गया था और इसमें परिवृत्त था, यानी परिवृत्त के अंदर एक समकोण त्रिभुज था, ठीक है। और इसमें आपका ये बोला था कि इसकी भुजाएं कितना था, 12 सीएम, 16 सीएम और 20 सीएम था, ठीक है। तो 12 सीएम और इसको 16 सीएम, ये 20 सीएम, ये एक पाइथागोरस को दर्शा रहा है, आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। 16 का स्क्वायर प्लस 12 का स्क्वायर आप जब सोल्व करेंगे तो 400 आएगा, 400 को मूल निकालेंगे तो 20 आ जाएगा, ठीक है। ये ट्रिपलेट को दर्शा रहा है। तो परित्रिज्या इसका अगर निकालते हैं आपका, तो परित्रिज्या होता है कर्ण बटा टू, तो कर्ण कितना था 20, तो 20 के आधा कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। इसमें बोला नहीं था कि समकोण त्रिभुज, लेकिन हम समकोण लेकर चले गए क्योंकि ये तीनों भुजाएं समकोण त्रिभुज पर सेट हो रहा था, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा 10, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 10 सीएम, ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए ये वाला बोल रहा है कि समकोण त्रिभुज के परिकेंद्र होता है। तो समकोण त्रिभुज की अगर आपसे कोई पूछ दे कि परिकेंद्र क्या होता है, तो आपको एकदम अच्छा से बताना है कि समकोण त्रिभुज में, है ना जी, समकोण त्रिभुज का जो परिकेंद्र होता है आपको बता देता हूं चित्र बना के। ये देखिए समकोण त्रिभुज हो गया, इसका हम वृत्त बना लेते हैं, परिकेंद्र हो जाएगा। परिकेंद्र कौन हो जाएगा, ये कर्ण पर होता है, कर्ण के मध्य बिंदु होता है, ठीक है। तो कर्ण का मध्य बिंदु कहीं ऑप्शन में दिया है, कहीं नहीं दिया है, तो इसलिए इसका ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। आगे देखिए ये वाला, अब इसमें दी गई एम एन ओ पी, ये आकृति दी गई है एम एन ओ पी। अब इसमें छह सी एम भुजा वाला एक वर्ग है, ये सब ये एक वर्ग है, यानी सब भुजा आपस में बराबर, ये छह है, ये छह है, ये छह है, सब छह छह हो जाएगा। और वृत्त की त्रिज्या आपको मान निकालना है, ये वृत्त जो बन रहा है इसका आपको त्रिज्या निकालना है ये, ठीक है। तो थोड़ी सी आकृति में देखिए, अगर ये, ये अगर पूरा ये देखो ये बाहर निकल गया है, इधर से इधर से बाहर निकल गया है, इधर से अंदर चला गया है, यानी कि सूटेबल नहीं बन रहा है। अगर इस तरह से बनता, अगर ऐसे रहता पूरा एकदम ऐसे ऐसे अगर चित्र रहता है ना, जैसे देखिए दिखा देता हूँ, अगर आपका इस तरह से अगर बनता वर्ग, ठीक है, अगर इस तरह से वर्ग रहता, बाहर ना निकलता, सब अगर से ठीक ठाक रहता, तो हम डायरेक्ट इसको आराम से निकाल सकते थे, एगो विकर्ण खींचते और विकर्ण के हिसाब से आराम से त्रिज्या निकाल लेते थे। लेकिन इसमें थोड़ा सा लफड़ा है, इसको देखिए, लेकिन बताते हैं इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, लेकिन आया कैसे ये भी दिखाते हैं।
तो देखिए हमने क्या किया है, यहाँ पे एक वृत्त बनाया है। देखिए इस तरह से जैसे उसमें आकृति दिया है उस तरह से हमने इसको बनाया है, ठीक है। अब इसके बाद हमने क्या किया है कि यहाँ से कुछ अपना से कुछ इसमें रचना किया है, समझ लीजिए कि यहाँ पे जो ये केंद्र है इसे हमने एक डॉट डॉट से ऐसे बनाया है, ठीक है। फिर इधर से एक इसे ये तो खींचा हुआ था, ये भी खींचा हुआ था, ये भी खींचा हुआ था, ये भी खींचा हुआ था। उसके बाद ये अपना से डॉट डॉट मिलाए हैं और इधर से भी हमने डॉट डॉट से मिलाए हैं। अब यहाँ से आराम से हम बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे देखिए, तो अगर आप वृत्त पढ़े होंगे वृत्त चैप्टर में तो उसमें आपको बताया गया है, देखिए यहाँ पे एन वाई का स्क्वायर, देखिए एन वाई जो है देख रहे हैं ना, स्पर्श रेखा एक तरह से वृत्त पर ये स्पर्श रेखा को दर्शा रहा है। इसके हिसाब से यहाँ पे एन वाई का जो मान होगा किसके बराबर होगा, तो ये एन एक्स, ठीक है, ये एन एक्स है छोटका, आई गुने एन एम, ठीक है, है एन एम, ये बड़ा भुजा ना, एन एक्स छोटा और बड़ा एन एम के गुणनफल के बराबर होता है, स्पर्श रेखा है इसलिए। तो यहाँ पे एन एन वाई का मान आपका नौ है, कैसे नौ है देख लीजिए, एन वाई देख रहे हैं एन वाई, तो एन वाई जैसे यहाँ पे पूरा छः था तो आधा यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, तीन होगा, ये तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, ठीक है। तो एन वाई का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, और एन एक्स कहाँ से, एन एक्स को ऐसे ही छोड़ दीजिए, एन एक्स तो नहीं पता है, ये एन एम जो है ये पूरा भुजा एन एम, ये तो आपको छः पता था, ये आपको छः भर देना है। आगे बढ़ेंगे तो ये देखिए नौ ऊपर छः नीचे आ जाएगा, एन एक्स का मान निकलेगा तो कितना आएगा डेढ़ आ जाएगा, कितना आएगा एन एक्स का मान, भाग देंगे तो डेढ़ आ जाएगा। यानी कि हमें यहाँ पे मान पता चल गया कि यहाँ से यहाँ तक दूरी आपका कितना आ गया, डेढ़ आ गया, ठीक है। आगे बात करते हैं अब एम आर की बात करते हैं, एम आर, एम आर बराबर सी एस भी हो जाएगा, नौ बटा चार हो जाएगा। देखिए एम आर ये वाला, ये वाला या फिर है सी एस, है ना, दोनों तो बराबर ही हो जाएगा। तो एम आर कितना नौ बटा चार हो जाएगा, ठीक है। कैसे हो जाएगा देखिए, चाहेंगे इसका तो कितना था टोटल यहाँ पे छः था, तो छः में से डेढ़ घट जाएगा तो साढ़े चार आ जाएगा, साढ़े चार आ जाएगा किसका भाई, एम एक्स का मान आ जाएगा, किसका, एम एक्स का आपका मान आ जाएगा साढ़े चार, चार दशमलव पाँच, ठीक है। और फिर अब एम एक्स का मान यहाँ से यहाँ तक हो गया तो इसका आधा ही होगा, एम आर कितना होगा, आधा होगा, मतलब साढ़े चार के आधा करेंगे तो बटा में के रूप में लिखेंगे तो नौ बटा चार हो जाएगा, यानी आपका हो जाएगा नौ बटा चार एम आर का मान, जो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है नौ बटा चार, सी एस कहिए चाहे एम आर कहिए, ठीक है, ये तो बराबर हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, ये एम आर कहिए चाहे सी एस कहिए बराबर हो जाएगा। तो ये आपका नौ बटा चार आ गया सी एस और ये आपका तीन है, तो ये आराम से अब निकल जाएगा, ये आराम से निकल जाएगा ना, ये आपका त्रिज्या हो जाएगा वृत्त का, ये दूरी, ठीक है, यहाँ से केंद्र से ये दूरी है ना, केंद्र से जो दूरी है ये आपका वृत्त का त्रिज्या हो जाएगा। अगर ये अगर निकाल लेते हैं तो यहाँ पे नब्बे का कोण बन रहा है, पाइथागोरस पर में लग जाएगा, ये तीन दिया है ये भुजा पी एस और ये आपका नौ बटा चार आया है, ठीक है। तो यहाँ पे पाइथागोरस के हिसाब से बना लेंगे, देखिए हमने वैसे ही बनाया हुआ है।
देखिए तो पाइथागोरस पर में क्या हो जाएगा, पी सी का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, एस पी का स्क्वायर प्लस ये मतलब तीन का स्क्वायर प्लस नौ बटा चार का स्क्वायर, है ना जी। जैसे ही देख लीजिए आप पी पी सी का स्क्वायर है, देखिए यहाँ पे आपको बता भी देते हैं, ये आपका ही कर्ण है ना पी सी, तो पी सी का स्क्वायर होगा जो आपका पी एस का square plus S P P C S का स्क्वायर, वही किया हूँ, ठीक है। तो उसके बाद मान भर दिया तीन का स्क्वायर, इसका नौ बटा चार का स्क्वायर, तो आपका नौ का स्क्वायर बोले तीन का स्क्वायर नौ हो गया, नौ बटा चार का स्क्वायर यानी इक्यासी बटा सोलह हो गया, इसको जोड़ भिन्न को जोड़ घटाव कर दिए, ठीक है। और रूट दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस का वर्गमूल पंद्रह, सोलह का वर्गमूल चार, अब इसको भाग देंगे तो तीन दो सोलह सात पाँच आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। आगे देखते हैं, ये वाला देखिए, बोला कि निम्नलिखित में कौन सा बड़ा है, ये बड़ा है कि ये बड़ा है, चेक करना है आपको। तो ये सिंपल चेक हो सकता है, देखिए यहाँ पे भी हम चेक कर सकते हैं, रूट को मतलब दो है, आई एन तीन बाहर है रूट से, तो इसको हम एक बटा तीन लिख सकते हैं। इसको तीन, ये रूट का मतलब कोई चीज़ बाहर नहीं है तो एक बटा दो होता है। अब इस पे बराबर करने के लिए देखिए इसको हम ये नीचे इसके बटा में ती, तीन है, इसके बटा में दो है, तो दो तीन और दो का एलसीएम कितना होगा छः, तो छः से इसमें भी गुना मार लीजिए, छः से आप इसमें भी गुना मारिए, इसका काटिएगा तीन बार में, इसको काटिएगा दो बार में, तो आप बताइए दो के पावर दो हो जाएगा, दो के पावर दो, ठीक है, ये हो जाएगा तीन के पावर तीन, तो इसका आप दो के पावर दो का मतलब चार हो जाएगा, इस तीन के पावर तीन के मतलब सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें बारह कौन हो जाएगा, देख लीजिए सत्ताईस बारह हो जाएगा। तो सत्ताईस किसका मतलब, तो किसका मतलब कि आपका तीन वाला का बड़ा हो रहा है, रूट थ्री यानी सत्ताईस आ रहा है, इसको सोल्व करने पर चार आ रहा है, तो कौन बड़ा है आपका, ये रूट थ्री वाला बड़ा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल की बात करते हैं, ये वाला बोला कि किसी स्कूल के विद्यार्थियों को उनके समग्र शैक्षणिक प्रदर्शन के सात गो नगद पुरस्कार देने के लिए सात सौ रुपये की राशि रखी गई है। यदि प्रत्येक पुरस्कार अपने से ठीक पहले वाले पुरस्कार से बीस गो कम है तो ऐसे प्रथम पुरस्कार कितना होगा? तो इसका आंसर 160 होगा, लेकिन कैसे होगा दिखाते हैं आपको। तो देखिए हमने क्या किया है, पहला पुरस्कार को ये माना है और प्रत्येक पुरस्कार क्या था, पहले से बीस बीस को कम हो जाएगा, तो यानी पहला दूसरा जो होगा पहले से बीस को कम यानी ए माइनस बीस, फिर ती, तीसरा जो होगा पहले से बीस को कम, फिर इसमें बीस को घटाएंगे तो बीस को और घट के यानी चालीस हो जाएगा। ऐसे करते चले जाएंगे और हमें सात गो नगद पुरस्कार और सबका योग कितना है चार सौ था, पहले सात सौ था, ठीक है। अब योग योगफल निकालने का फार्मूला एस एन बराबर N by two two A plus N minus one into D होता है सूत्र। योग दिया है आपका सात सौ और एन के जगह पे कितना भरना है सात बटा में दो, टू ए के जगह ए ही रहना है और एन के जगह आपको सात भरना है क्योंकि सात पदों का योग बोला है, और डी का मान हमें हाँ बीस गो, क्योंकि बीस बीस का अंतर है, बीस बीस गो कम हो रहा था ना, बोला था ना कि प्रत्येक अपने से बीस बीस गो कम, यानी कि इन दोनों का अगर आप अंतर निकालते हैं तो बीस माइनस आएगा, ठीक है, यानी कि आपका हो जाएगा डी का मान माइनस बीस। अब आगे बढ़ेंगे तो इसको काटेंगे सौ बार में सात सौ हो जाएगा, इस सौ से दो से गुना मार देंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ, दो में सौ से करेंगे तो दो सौ। अब यहाँ पे दो, टू ए हो जाएगा और इसको घटाएंगे तो छः, और छः में बीस से तो बीस छः एक सौ बीस, यानी माइनस एक सौ बीस हो जाएगा। अब ये एक सौ बीस माइनस इधर आके जुड़ जाएगा तो ये दो सौ प्लस एक सौ बीस कितना हो जाएगा तीन सौ बीस, और ये टू ए और ए से हम इस तीन सौ बीस को अब दो से काट लेंगे तो कितना आ जाएगा साठ, यानी ए का माना गया एक सौ साठ, ठीक है। तो इसका आंसर आपका एक सौ साठ ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आगे देखते हैं, अब एक सौ उन्नीस हो गया, अब एक सौ बीस की बात करते हैं। ये देखिए तो ये वाला सवाल बोल रहा है, इसका आपको सॉल्व करना है। आपका ten C four plus ten C five का मान निकालना है। बहुत ही आसान है, आराम से निकाल लेंगे। देखिए कैसे, तो देखिए भाई इसको हम कैसे बनाएंगे, इसको बनाना है कैसे, तो देखिए N C N C R एक फार्मूला होता है, इसका फार्मूला बताया गया है एन फैक्टोरियल बटा एन माइनस आर फैक्टोरियल, ठीक है, इंटू आर फैक्टोरियल, ये होता है इसका फार्मूला, ठीक है। इसी फार्मूला के आधार पर इसको बनाएंगे तो एन हो गया, ये आर हो गया, एन सी आर। तो एन फैक्टोरियल बटा एन माइनस आर मतलब कि दस में से चार को घटा तो छः फैक्टोरियल बटा into R factorial, R R R factorial मतलब यहाँ पे फोर फैक्टोरियल, ठीक है। इसी तरह से एन फैक्टोरियल मतलब दस फैक्टोरियल, उसके बाद दस माइनस आर यानी कि दस में से पाँच घटल तो पाँच factorial into R factorial, R factorial मतलब पाँच फैक्टोरियल। आगे बढ़ाएंगे, ये दस फैक्टोरियल का मतलब दस से घटते चले जाएंगे एक तक, यानी दस गुने छः, नौ गुने आठ गुने सात गुने छः, हम पाँच को मतलब छः तक ले जाके छोड़ दिया हूँ, क्योंकि नीचे छः फैक्टोरियल था तो छः फैक्टोरियल से छः फैक्टोरियल कट जाएगा। चार को हम लिख सकते हैं चार गुने तीन गुने दो गुने एक। अब इसको काटेंगे भाई, काटेंगे तो कैसे काटेंगे देखिए, तो हम कैसे काटे हैं इसको, चार दुना के आठ, ठीक है, तीन तीन आई के नौ, ठीक है, फिर ये दो से काट दिए हैं इसको, फिर उसके बाद में अब क्या बच गया, जो बच गया उसको छोड़ देंगे और यहाँ पे गुना कर देंगे तो दस गुने तीन तीस, तीस में सात से सत्रह के इक्कीस, दो सौ दस, ठीक है। इसी तरह से हम इसको किए हैं, तो कैसे किया हूँ, ऊपर देखिए कितना था, तो यहाँ पे देख लीजिए टेन फैक्टोरियल, यानी कि इसको हम करते गए करते गए कहाँ तक ले, पाँच तक जाके हम छोड़ दिए हैं, क्योंकि नीचे पाँच फैक्टोरियल दिया है, तो ये पाँच फैक्टोरियल से पाँच फैक्टोरियल कट जाएगा और एक पाँच फैक्टोरियल को लिख दिए हैं एक से, पाँच से लेकर एक तक। अब हम काटेंगे तो तीन तीन आई नौ, ठीक है, और यहाँ पे चार दूना आठ, ठीक है, उसके बाद ये दो से इसको काट देंगे, इस दो से हम किसी, उसके बाद पाँच दूना के यहाँ पे पाँच और दो, पाँच दूना दस होता है, नहीं तो कट गया, तो बच गया तीन दूना छः, और छः में फिर आप कितना से छः से कर थी, फिर आपका यहाँ पे तीन दूना छः, फिर में छः से करेंगे तो छत्तीस आ जाएगा, ठीक है, और छत्तीस में फिर सात से कर लेंगे तो आपका आ जाएगा पाँच सौ दो सौ बावन, और ये दो सौ बावन को आप दोनों को क्या करेंगे, प्लस था ना बीच में, तो दोनों को जोड़ने पर चार सौ बासठ आपका आंसर हो जाएगा, प्लस है ना इसलिए जोड़ दिए, ठीक है।
तो आंसर हो गया आपका चार सौ बासठ। अगला ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल देखते हैं, ये वाला, ये वाला सवाल है कि लॉग के एक्स लॉग थ्री के और लॉग एक्स के पावर एक्स लॉग बेस आ एक्स के पावर थ्री, इसका मान निकालना है। देखिए कैसे निकालते हैं, देखिए कैसे बनाए हैं। तो ये हमने सवाल लिख दिया, उसके बाद हमने क्या किया है, देखिए इसको हम लिख सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं, आई जो एक्स है ना ऊपर लिख देंगे यानी लॉग एक्स, और यहाँ पे जो बेस है वो नीचे चल जाएगा लॉग के। इसी तरह से लॉग के ऊपर रह जाएगा और लॉग थ्री नीचे आ जाएगा। इसी तरह से आपका इसमें क्या हो जाएगा, थ्री यहाँ पे पावर थ्री था ना तो थ्री को पहले लिख दिया हूँ यहाँ पे, और ये जो आपका, ये जो आपका लॉग एक्स के ऊपर हो जाएगा एक बार, और फिर ये लॉग एक्स एक बार नीचे हो जाएगा। ये लॉग एक्स से लॉग एक्स कट जाएगा, ये लॉग के से लॉग के कट जाएगा, और आपका हो जाएगा यहाँ पे ऊपर एक्स है ना तो ऊपर एक्स हो गया और ये बेस बन जाएगा नीचे वाला, और इधर आपका थ्री है। अब आपका इधर करना क्या है कि ये एक्स ये पावर जो है उधर चला जाएगा और ये जाके इधर आके आपका पावर बन जाएगा, यानी तीन का क्यूब मतलब सत्ताईस हो जाएगा एक्स का मान, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा सत्ताईस, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल की बात करते हैं, ये वाला कह रहा है कि एक समकोण त्रिभुज की परिमाप आपका बारह दिया है, कर्ण आपका पांच है, तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए कैसे बनाते हैं। तो देखिए इसमें क्या है, हमने एक क्या बना दिया, समकोण त्रिभुज बना दिया, ठीक है। इसका कर्ण पांच बोला था तो पांच लिख दिया, और दो को भुजा नहीं पता है तो इसको एक्स वाई मान लिया। आगे देखते हैं, अब इसका परिमाप दिया था, परिमाप मतलब ये तीनों भुजाओं को जोड़ दीजिएगा तो ये परिमाप निकल जाएगा टोटल लंबाई, ठीक है ना। तो एक्स प्लस वाई प्लस क्या है पाँच बराबर बारह हो जाएगा परिमाप। अब इस पे हम ये पाँच को उधर लेकर चले जाएंगे तो बारह में से पाँच गया तो सात हो जाएगा, यानी एक्स प्लस वाई का मान सात, समीकरण एक मान लीजिए। ये कैसे हुआ तो आपका ये देखिए पाइथागोरस के अनुसार कैसे हो जाएगा, पाँच के एक्स के square plus Y square plus, देखिए कैसे हुआ है ये, देखिए तो पाइथागोरस के प्रमेय के अनुसार ये लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर बराबर क्या होता है कर्ण स्क्वायर। इसी तरह से हमने पाइथागोरस के अनुसार इसको सेट कर दिया है, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर आ बराबर कर्ण का स्क्वायर, यानी पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं ए प्लस बी के होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B होता है ना सूत्र। हम एक बार यहाँ पे सूत्र लागू कर रहे हैं, और एक्स प्लस वाई का मान देखिए कितना दिया है, ऊपर देख लीजिए एक्स प्लस वाई का मान सात भर देना है, तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया सात भर दिया, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का मान कितना है पच्चीस, तो हमने X square plus Y square की जगह पच्चीस भर दिया, इसको हम यहीं छोड़ दिया। आगे बात करते हैं तो ये देखिए सात के स्क्वायर उनचास हो गया, ये पच्चीस इधर आके घट जाएगा, उधर टू एक्स वाई हो जाएगा, यहाँ घट के आ गया चौबीस, चौबीस को इसको दो से काट देंगे हम तो ये बारह हो जाएगा, यानी एक्स वाई का मान बारह हो जाएगा, ठीक है। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, एक बटा दो आधार कितना माने हैं वाई, और ऊंचाई कितना माने थे लंबाई मतलब एक्स माने हैं, और यही एक्स वाई का मान हमें यहाँ पे एक्स वाई का मान जो निकाले हैं बारह है, तो इस एक्स वाई का गुणे हम बारह लिख देंगे और इसको काटेंगे तो छः आंसर हो जाएगा।
आंसर हो गया आपका कितना, छः सी एम। अगला सवाल की बात करते हैं, ये वाला बोला कि बहुलक निकालें, बहुलक, ठीक है। तो ये हम दिया गया है, ये सवाल को उतारते हैं, बनाते हैं। तो देखिए हमने क्या किया है, जो प्राप्तांक दिया था दस से कम है ना, दस से, दस से बीस, बीस से तीस ऐसे, और बारंबार संचयी बारंबारता दिया था पच्चीस चालीस ऐसे कुछ दिया है, ठीक है, क्योंकि ये बढ़ते क्रम में दिया है ना, बढ़ते क्रम में दिया है, इसलिए इसको हम संचयी बारंबारता बोले हैं, ठीक है। ये हो गया संचयी बारंबारता। अब यहाँ से हम कितना, ये जो जैसे दिया है वैसे लिख दिए हैं। अब बारंबारता निकालेंगे हम, कैसे निकालेंगे, ये पहला को आराम से लिख दीजिए और इसमें से घटाते चलिए। चालीस में से पच्चीस घटा पंद्रह, फिर पंद्रह, साठ में से बीस, चालीस को घटा बीस गो, फिर पचहत्तर में से घटा साठ गो तो पंद्रह गो, फिर पैंसठ में से पंचानवे में से पचहत्तर घटा तो बीस गो, एक सौ तीस में से पंचानवे घटा पैंतीस गो, इसमें से एक सौ पंचानवे में से एक सौ तीस घटा तो पैंसठ गो, फिर एक सौ दो सौ पंचानवे में से भले दो सौ पैंतालीस में से एक सौ पंचानवे घटा तो आपका आ गया पचास। इस तरह से निकाला गया है, ठीक है। बारंबारता पता चल गया तो बारंबारता जहाँ पता चला तो आराम से आपका बहुलक वर्ग पता चल जाएगा। बहुलक वर्ग के लिए सबसे बारंबारता अधिक लेना है, तो देखिए सबसे ज़्यादा जो बात करते हैं पैंसठ है, सबसे ज़्यादा जो है पैंसठ है, यही इसके सामने वाला जो होगा ये अंतराल, ये आपका बहुलक वर्ग हो जाएगा। तो देखिए हमने बहुलक वर्ग लिख दिया है और इसका निम्न सीमा जो होता है एल का मान होता है, और यहाँ पे जो हम जिसे तुलना करें, जिस जो सबसे बड़ा अंक है वही एफ वन हो जाएगा, और इसके ठीक पहले वाले ये हो जाएगा आपका एफ जीरो, और ठीक इसके बाद वाला एफ वन के बाद वाला क्या हो जाएगा एफ टू हो जाएगा, और इसके और इसमें आपका एच का मान जो होगा कितना कितना का अंतर है भाई, तो दस दस का सब में अंतर है, तो दस हो जाएगा। अब इसी को सेट कर दीजिए, तो देखिए आपका बहुलक बराबर L plus F one minus F zero बटा टू गुने F one minus F zero minus F two गुने एच। अब एल का मान साठ आया है, भर दीजिए। एफ वन के मान पैंसठ था और एफ जीरो का मान पैंतीस था, टू गुने एफ वन पैंसठ यानी एफ जीरो पैंतीस एफ टू चार पचास, इस तरह से। और एच का मान आपका बीस दस आया है, देख लीजिए यहाँ पे सब हमने लिखा हुआ है, उससे आप देख लीजिए, आराम से भरिए। अब इसको सॉल्व करिएगा दोस्तों तो ये आपका साठ हो जाएगा, ये पंच पैंसठ में से पैंतीस को कम कर लीजिए, ठीक है, और ये पैंसठ गुना एक सौ तीस है, ये दोनों को जोड़ दीजिए और लिख दीजिए, तो आपका ये हो गया आपका घट के ऊपर आ गया तीस और एक सौ तीस और आपका एक सौ तीस हो गया, और दोनों को जोड़ने पर आपका ठीक है कितना आ रहा है, तो भाई आपका पचासी आ रहा है, देख लीजिए ये दोनों को जोड़ने पर पचासी आ रहा है, गुना एच है तो गुना आपका एच कर देना है, ठीक है, दस। अब इसको काटेंगे, पाँच पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह तीस, और फिर आपका ये दो में दस से गुना करेंगे तो बीस हो जाएगा।
तो आपका फिर बीस में तीन से भाग देंगे तो छः दशमलव छः छः आते रहेगा। हम इसी को हम छः दशमलव छः छः जो हो रहा है इसको हम ये छः दशमलव छः छः साठ में जोड़ेंगे तो छियासठ दशमलव छः छः छः, यानी छियासठ दशमलव ये छः छः बार बार आ रहा है तो दो अंक लिखना है तो ये छः जब हटेगा तो एक जोड़ जाएगा, यानी एक सात हो जाएगा, यानी छः दशमलव छः छियासठ दशमलव छः सात हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो इसका आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए ही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए ही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल की बात करते हैं। ये देखिए एक द्विघात बहुपद का जो समीकरण है ये वाला कह रहा है द्विघात बहुपद का आलेख खींचने पर कैसा आता है, तो परवलय आता है, याद रखिएगा परवलय होता है। ये देखिए अगला सवाल है कि एक टेप एक टेलीविजन को उसके मूल्य के 10 परसेंट बट्टे पर खरीदता है और उसके मूल्य से 20 परसेंट अधिक पर बेचता है तो उसका वेतन कितना लाभ हुआ, ठीक है। तो देखिए हमने टीवी का जो अंकित मूल्य है सौ रुपया मान लेते हैं, तो बाटा टेन परसेंट दीजिएगा तो सौ में से दस वो कम हो जाएगा, यानी नब्बे रुपया इसका मूल्य हो जाएगा टोटल, ठीक है, क्रय मूल्य। अब बीस परसेंट जब आधा उस पर लिखिएगा तो उसका एसपी कितना हो जाएगा, यानी विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तो सौ में से बीस को बढ़ जाएगा यानी एक सौ बीस। और लाभ निकालिएगा तो वही विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य यानी जो दिया था नब्बे घटा देंगे यानी तीस आ गया। और लाभ परसेंट निकालिएगा तो लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य, तो लाभ कितना का था तीस का आया था और सौ, और विक्रय नीचे आपका क्रय मूल्य कितना आया था नब्बे। अब इसी को काटेंगे तो तीस तिहाई नब्बे हो जाएगा यानी दस बटा तीन, ठीक है। अब इसका आंसर जो होगा दोस्तों आपका, इसको जब भाग देंगे ना, इसको जब भाग देंगे तो कितना आएगा तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो गया। अगला सवाल की बात करते हैं ये वाला कि एक तार एक वृत्त के रूप में जिसकी त्रिज्या कितना है चौरासी सीएम है, उस वर्ग की भुजा ज्ञात करें जिसे ये मोड़कर बनाया गया है। देखते हैं इसको। तो देखिए हमने क्या किया है, एक वृत्त बना दिया है ना, और इसका त्रिज्या जो बोला था आपका चौरासी वो हमने लिख दिया, और ये एक वर्ग बना दिया, इसी से ये जो इसका परिधि है इस परिधि से ये वर्ग बनाया गया है। तो चलिए आपका इसका जो परिधि होगा ये किसके बराबर, ये वर्ग के परिमाप, इसका जो परिमाप होगा इसके परिमाप के बराबर हो जाएगा। तो हमने वही लिख दिया है टू पाई आर बराबर फोर ए, टू पाई के मान बाईस बटा सात और आर के जगह पे चौरासी भर दिया, सात से काटा तो बारह बार में, फिर आपका बारह को चार से काटा तो चार तीन बारह हो गया, ठीक है। और इधर आपका बच गया ए, और इधर आप सब तीनों को गुना मार दीजिए, तो तीनों को गुना करने पर एक सौ बत्तीस आ रहा है, इसका आंसर एक सौ बत्तीस, ठीक है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा एक सौ बत्तीस, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। देखिए दोस्तों अगला सवाल है एक सौ सत्ताईस नंबर, बोला है कि संख्या एन जो है आपका, संख्या जो एन है को दुगुना कर उसमें वाई जोड़ देना है, ठीक है। तो परिणाम जो होगा उसमें फिर दो से भाग करने पर वास्तविक संख्या एन घटा दिया जाता है, तो परिणाम, अंतिम परिणाम क्या होगा। तो देखिए इसको बनाते हैं हम।
तो देखिए हमने क्या किया है, उसमें बोला था कि एन संख्या को दुगुना कर दो, मतलब दुगुना कर दिया, फिर उसमें वाई जोड़ना था और जो आ रहा था उसमें दो से फिर भाग देना था, ठीक है, और भाग देकर जो हमें प्राप्त हो रहा था उसमें से एन कम कर देना था, मतलब एन माइनस कर देना था, तो अंतिम रिजल्ट क्या होगा ये पूछा था। तो हम आगे इसको बढ़ाए हैं, तो देखिए कैसे किए हैं। इसके बाद में हम एक बटा में लगाकर दो और एक का एलसीएम दो ले लिया, ये टू एन प्लस वाई ऐसे ही रह गया, और इस टू से इस एन में गुणा हो जाएगा तो टू एन, अब ये टू एन से टू एन प्लस माइनस कट जाएगा तो वाई बटे टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आपका कौन सा हो गया, वाई बटे टू, ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं, अब एक सौ सत्ताईस हो गया, अब एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखिए। यहाँ पे देखिए 128 में क्या बोला है, बोला कि 700 सेंट 700 मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल वाले एक आयत टैंक को भरने के लिए 140 मीटर क्यूब पानी की आवश्यकता होती है। तो टैंक में पानी का स्तर यानी पानी की ऊंचाई कितना होगी, देखते हैं इसको। तो देखिए हमने क्या किया, एक बार टैंक का आयतन बराबर क्या हो जाएगा, जो टैंक का जो आयतन है उसको लिख देंगे, ठीक है, और उसके बाद किसका आयतन बराबर करेंगे जी, तो उसके बाद हम जो उसमें आयत है ना उसके आयतन के बराबर कर लेंगे, ठीक है। तो टैंक का आयतन क्या हो जाएगा, टैंक का आयतन आपका दिया था 100 कितना 40 मीटर क्यूब था, ठीक है, और जो आयताकार क्षेत्रफल था वो कितना, और जो आयताकार क्षेत्रफल जो दिया था दोस्तों 700 मीटर स्क्वायर ये लिख दिए। तो टैंक का आयतन जो दिया था लिख दिया, और उसका क्या हो जाएगा, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई हो जाएगा, ठीक है। तो लंबाई ऊंचाई को हमें क्या करना है, ज्ञात करना था, उसको हम लिख दिए, और इसका हमें लंबाई गुने क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल कितना दिया था, लंबाई गुने चौड़ाई आपका 700 मीटर स्क्वायर। इसके बाद आगे बढ़ाए हैं तो ये आपका ऊपर चला जाएगा, ये आपका उसके नीचे हो जाएगा, और ये ऊंचाई यहाँ पे हो जाएगा। तो ऊंचाई आराम से अब निकल जाएगा, मीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर कटेगा तो एगो मीटर बच जाएगा, और ये 140 को हम 700 को काटेंगे तो सोना से सोना कट के चौदह पच्चीस सत्तर, एक बटा पाँच मीटर, और मीटर को हम सेंटीमीटर में बदलने के लिए 100 से गुना मार देंगे तो बीस पच्चीस सौ यानी बीस सी एम इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऊंचाई। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा आपका दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी बीस सी एम। अगला सवाल है ये वाला देखिए, बोल रहा है कि दो संख्याओं का महत्तम समवर्तक यानी एच सी एफ अट्ठाईस है, एल सी एम यानी लघुत्तम आपका कितना है 336 है, तो और एक संख्या आपका 112 है, तो दूसरी संख्या क्या होगा। तो ऐसे सवाल तो बहुत आसान होता है, देखिए कैसे बनाते हैं। जब भी जो भी संख्या निकलना है उसको पहले लिख देना है, निकालना है, ठीक है। और ये आपका एच सी एफ गुने एल सी एम ऊपर लिखा जाता है, एच सी एफ और गुने एल सी एम ऊपर लिखा जाएगा, और कौन सी संख्या दिया है, पहली संख्या जो दिया है ए, उसका मान आपको नीचे लिख देना है, ठीक है।
ये आपका नीचे लिख देना है और इस सूत्र पर आप जैसे ही मान भरेंगे आंसर आ जाएगा। तो चलिए हमें दूसरी संख्या निकालना है यानी बी निकालना है। तो एच सी एफ कितना है भाई 28 और एल सी एम कितना दिया है भाई 336, ठीक है। और हमें ये पहली संख्या कितना दिया है 112। अब इसी को काट छाट कीजिए आंसर आ जाएगा भाई, ठीक है। इसको आप कितना से करेंगे, तीन से करेंगे ना, इसको तीन से, ये तीन बार में ये कट जा रहा है, ये फिर 28 में आप तीन से गुना मार लीजिएगा, ठीक है। तो आठ तिरी के चौबीस के चार और फिर दो तीन छः और दो आठ, यानी कितना आ रहा है बी का मान चौरासी आ गया। तो बस इसका ऑप्शन नंबर आपका चौरासी कहीं नहीं दिया है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ई इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि इसका आंसर आपका चौरासी ही होगा, ठीक है। अगला सवाल की बात करते हैं, ये वाला देखिए, ये बोल रहा है कि चित्र जो दिया है इसमें एक्स डिग्री वाई डिग्री का मान निकालना है, ठीक है। तो आप यहाँ से देख रहे हैं कि ये एक त्रिभुज बन रहा है, क्या बन रहा है त्रिभुज, और त्रिभुज के तीनों कोनों का योग 180 डिग्री होता है। तो ये वाला कोण, ये वाला कोण और ये वाला कोण जोड़ेंगे, तीनों को 180 के बराबर लिखेंगे, आराम से बन जाएगा, ठीक है। तो देखिए हम चाहेंगे तो यहाँ से भी बता सकते हैं, देखिए इसको जोड़ेंगे, फिर इसको जोड़ेंगे, फिर इसको जोड़ेंगे, तीनों कोनों का आप बराबर में कितना लिखेंगे 180 लिखेंगे, तीनों कोनों को जोड़िएगा तो देखिए ये हो जाएगा एक्स डिग्री, ठीक है, और फिर हो जाएगा ये वाई डिग्री, और फिर ये 40 और ये 40 जुड़ जाएगा, तो 40 40 कितना हो जाएगा 80, है ना, और ये एक्स प्लस वाई है ना, एक्स प्लस वाई, मतलब इस तरह से आप देखिए जोड़ के बता देता हूँ, एक्स डिग्री, ठीक है, प्लस ये दोनों को जोड़िएगा, चालीस प्लस चालीस प्लस वाई, ठीक है, प्लस फिर कितना ये चालीस और फिर बराबर कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, तीनों कोनों का एक सौ अस्सी, तो ये एक्स और ये वाई को एक साथ छोड़ देंगे, एक्स प्लस वाई, और ये चालीस और ये चालीस कितना हो जाएगा अस्सी, ठीक है, और उधर कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी। अब ये एक सौ अस्सी में से है अस्सी जाके उधर घट जाएगा तो कितना हो जाएगा सौ बचेगा उधर जाके, एक्स प्लस वाई का मान कितना बचेगा बाहर आपका, एक्स प्लस वाई का मान आपका उधर बच जाएगा सौ, कितना बचेगा सौ। यही तो पूछा है आपको एक्स प्लस वाई कितना होगा, एक सौ अस्सी कितना हो जाएगा, एक्स प्लस वाई डिग्री बराबर कितना हो जाएगा सौ डिग्री आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे की बात करते हैं, ये वाला देखिए, एक अधिवर्ष में तिरपन रविवार होने की प्रायिकता, ये कितना बार मैं पीछे सेट में देख लिया, इसको पीछे दो सेट में इसको हमने इस क्वेश्चन को देखा और दोनों सेट में सेम टू सेम क्वेश्चन पूछ दिया है। ये तीसरा सेट में भी हम देख रहे हैं, मतलब इस सेट में भी देख रहे हैं कि यही क्वेश्चन पूछा गया है और इसका हम आंसर जब भी निकालते हैं तो क्या आता है दो बटा सात आता है। यदि आप इसका आ, कैसे ये होता है आप नहीं देखना थे, नहीं देखेंगे तो और पीछे अगर कोई सेट जितना भी हमने सेट कराया है एक से लेके अभी तक छः गो सेट कराने कंप्लीट होने वाला है, इस सब सेट को देखिए, उसमें इसका सोल्यूशन भी आपको मिल जाएगा दो बटा सात कैसे होगा, ठीक है। आगे देखिए अगला सवाल, ये वाला देखिए, ये भी सेट मैं पीछे करा दिया हूँ लेकिन फिर से एक इसको एक आपको सॉल्व करके बता देता हूँ। कॉस थीटा बराबर कितना लिखा है पाँच बटा तेरह है, तो पूछ रहा है कि इसका मान क्या होगा। देखिए सॉल्व करके आपको बताते हैं।
तो देखिए यहाँ पे देखो कॉस थीटा दिया है तो कॉस थीटा का सूत्र होता है बी बटा एच, तो यानी बी का मान आपका पाँच आ गया और एच का मान कितना हो गया, तेरह हो गया। तो आप यहाँ से आप निकाल सकते हैं पी। पी निकालने का सूत्र होता है H square minus B square. H के मान कितना दिया है तेरह, तेरह के स्क्वायर, और बी के मान कितना दिया है पाँच, पाँच के स्क्वायर, तो एक सौ उनहत्तर, पाँच के स्क्वायर पच्चीस और घटाएंगे तो एक सौ चौवालीस और एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ आपके पी बी एच सब निकल गया, तो पी का मान आपका कितना आया बारह आ गया, ठीक है। तो आपका सब पता चल गया यहाँ से, पी का मान बारह और बी का मान पाँच और एच का मान तेरह। अब यहाँ पे आप आराम से भरिए, देखिए क्या इसका मान निकालना है तो तेरह साइन थीटा, तो तेरह साइन थीटा का पी बाई एच होता है, तो पी का मान बारह था, एच का मान तेरह था, भर दिया, प्लस फाइव है तो five, sec theta, sec theta क्या होता है एच बटा बी होता है, तो एच का मान तेरह था और बी का मान पाँच था, भर दिया। इसी तरह से नीचे टेन फाइव टेन थीटा लिखा है, तो फाइव बाई टेन थीटा का सूत्र होता है क्या होता है पी बाई बी, तो पी का मान कितना था बारह और बी का मान कितना था पाँच। इसी तरह से बारह लिख दिया और कॉसेक थीटा का होता है एच बटा पी होता है, तो एच का मान तेरह था, पी का मान बारह आया था। ये सब हमने मान यहाँ से क्या कर दिया, देखकर भर दिया वहां से जो भी मान था, और इसको हम काट कूट करेंगे, तेरह से तेरह गया, पाँच से पाँच गया, पाँच से पाँच गया, बारह से बारह गया, तो ऊपर बारह बच रहा है, तेरह बच रहा है, बारह और तेरह कितना हो जाएगा पच्चीस, और नीचे भी कितना बच रहा है बारह और तेरह, नीचे भी कितना हो जाएगा पच्चीस, दोनों को काटेंगे एक आ जाएगा, देखिए है ना, तो दोनों को काट के कितना आ रहा है एक आ रहा है आंसर, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर बी एक हो गया। आगे देखते हैं ये वाला सवाल, देखिए बोल रहा है कि दो संख्याओं में एक्स और वाई का समानांतर माध्य और गुणोत्तर माध्य अगर बराबर है तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है। देखिए बनाते हैं इसको। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया है कि यहाँ पे दो संख्याएं एक्स और वाई हमने लिख दिया और इसका समानांतर माध्य गुणोत्तर माध्य दोनों बराबर था, तो समानांतर माध्य निकालने का फॉर्मूला तो एक्स पहली संख्या दूसरी संख्या बटा टू और गुणोत्तर माध्य जो होता है रूट अंडर एक्स गुने वाई, यानी कि पहली संख्या गुने दूसरी संख्या का गुणन रूट में होता है। अब यहाँ से अगर आप इस दो को उधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, दो रूट आपका एक्स वाई हो जाएगा, और दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो इधर इधर भी, तो कितना हो जाएगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे तो इतना आ जाएगा, इसको आप स्क्वायर करेंगे तो दो का स्क्वायर चार और ये रूट हट जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा। अब इसको आगे बढ़ाएंगे तो ये आपका फोर एक्स वाई जो है ये चार एक्स वाई दो एक्स वाई के साथ आकर घट जाएगा, ठीक है। और इसको एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर रहेंगे छोड़ दिए, उधर कुछ नहीं बचा जीरो। अब इसको आप सेट करिएगा तो देखिए ये एक्स स्क्वायर हो गया और ये प्लस माइनस दोनों घटा तो कितना आ गया माइनस टू एक्स वाई, यही वाई स्क्वायर यहीं रख दिया। अब यहाँ से देखिए ये सूत्र बन जा रहा है, किसका सूत्र है ये, तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर सूत्र है, यानी एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर सूत्र तोड़िएगा तो इतना आ जाएगा। अब यहाँ से स्क्वायर हटा तो वहाँ उधर जाके रूट चढ़ा, रूट चढ़ेगा तो फिर यहाँ जीरो का रूट जीरो ही हो जाएगा, मतलब एक्स वाई का जो मान होगा जीरो के बराबर होगा, और यहाँ से वाई उधर भेज देंगे तो यानी एक्स का मान वाई के बराबर हो जाएगा, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पे कहाँ है, ऑप्शन नंबर कहीं नहीं दिया है एक्स बराबर वाई, तो इसलिए उपयुक्त में से कोई नहीं आंसर। आगे है कि 200 और 400 के बीच में 7 से विभाजित होने वाली धन प्राकृतिक संख्याओं का योगफल क्या होगा। 200 और 700 के बीच में निकालना है, देखते हैं 7 से कटने वाला भी होना चाहिए और सब प्राकृतिक संख्याओं का योग भी निकालना है, देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे 200 और सात, दो सौ और 400 के बीच में आपको 7 से कटने वाली जो संख्याएं हैं हम यहाँ पे लिख दिए हैं। दो सौ, दो सौ और 400 के बीच में आपका 203 जो होगा 7 से कट जाएगा। 200 नहीं बुझाए तो इसको 7 से भाग दीजिए, जो कमी हो रहा है 3 को कम हो रहा है, 3 को और इसमें लगा देंगे तो आपका ये 7 से कट जाएगा, यानी कि आपका 203 हो जाएगा। फिर 7 को बढ़ाइए 210 हो जाएगा। ऐसे करते करते आपका 400 के पीछे जाना है, मतलब 400 के ओने नहीं जाना है, तो 400 तो 7 से नहीं कटेगा, लेकिन 399 को कम करेंगे तो ये कट जाएगा 400 के भीतर, यानी कि 399 ये 7 से कट जाएगा। तो ये हो गया। ऐसे ये सब संख्याएं जो है 7 से कटने वाला है, धन पूर्णांक है। अब इसका योगफल निकालना है दोस्तों, तो योगफल निकालने का फॉर्मूला होता है लास्ट माइनस फर्स्ट बटा डिफरेंस आप प्लस एक, ये इससे एन निकल जाएगा, ठीक है, और इसका औसत से गुना कर देंगे तो योग निकल जाएगा। औसत कैसे, मतलब पहली संख्या दूसरी संख्या बटा टू, तो हमने इसी तरह से कर दिया है। तो ये लास्ट वाला में से फर्स्ट वाला घटाएंगे तो कितना आएगा एक सौ छियानवे, और इसका डिफरेंस सात सात का है तो सात से भाग दे दिए प्लस एक, और इसका औसत कितना हो जाएगा, पहली संख्या दूसरी संख्या बटा टू, ये पहली संख्या दूसरी संख्या दोनों को जोड़ेंगे हम तो छः सौ दो आएगा, काटेंगे तो तीन सौ एक आ जाएगा, और इसको काटे हैं तो अट्ठाईस बार में अट्ठाईस एक उनतीस हो गया, और इसको दो से काटे हैं तो तीन सौ एक आया, इसको दोनों गुना करें तो आठ हज़ार सात सौ उनतीस आंसर हो गया योगफल। तो इसका कौन सा आंसर हो गया, आठ हज़ार सात सौ उनतीस, ऑप्शन नंबर सी हो गया। आगे की बात करते हैं, ये देखिए कार्तीय निर्देशांक में एक्स अक्ष का जो समीकरण होता है, याद रखिएगा जब भी एक्स अक्ष कहे, एक्स अक्ष कहे, जैसे ये कार्तीय तल होता है, ये एक्स अक्ष होता है, तो एक्स अक्ष का अगर कह रहा है तो वाई का समीकरण क्या होगा, वाई का मान जीरो के बराबर हो जाएगा, ठीक है। एक्स अक्ष कहेगा तो वाई का मान जीरो याद रखना है। अगर यही आपका वाई अक्ष कह देगा, वाई अक्ष ये वाला अगर कह दे रहा है तो एक्स का मान जीरो लिखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे समीकरण यही हो जाएगा, एक्स अक्ष कर रहा है तो वाई का मान जीरो कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, यही इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब 135 हो गया, अब 136 देखिए, ये वाला देखिए, तो ये वाला सवाल आपको सॉल्व करना है। तो इतना बराबर नौ दिया है और इतना बराबर रूट नौ दिया है, तो एक्स और वाई का मान निकालना है। देखते हैं इसको। तो देखिए इसको कैसे बनाया है, ये जो सवाल था नौ के बराबर था, हम इसको क्या करेंगे, इस नौ को हम तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो आधार दोनों का जब सेम हो गया तब पावर दोनों का सेम कर देंगे हम, यानी एक्स प्लस वाई का मान कितना आ गया, दो के बराबर हो गया, एक कर लिए। इसी तरह से दूसरा वाला जो दिया था वैसे ही हम लिख देंगे, और इस रूट नौ को हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम तीन का यहाँ पे बाहर निकलेगा तो वर्गमूल तीन निकलेगा, और कुछ पावर नहीं तो एक ले लेंगे हम। अब यहाँ से तीन से तीन आधार खत्म, तो ये पावर दोनों बराबर हो जाएगा, यानी समीकरण ये दो हो जाएगा, ठीक है।
दोस्तों इसमें क्या करना है, यहाँ पे समीकरण दो हो गया। अब ये दोनों समीकरण को हम हल कर देंगे। ये जो पहला था और दूसरा था, यहाँ पे दोनों में y सेम टू सेम दिख रहा है, लेकिन चिन्ह अलग अलग है तो जोड़ देंगे तो ये y से y कट के x का मान निकल जाएगा। तो वही हम किए हैं, समीकरण एक प्लस दो लिख दिए हैं और पहले वाले के ऊपर और दूसरे वाले को उसके नीचे लिख दिए हैं। और यहाँ पे जैसे ही जोड़िएगा तो ये y से प्लस माइनस वाई कट जाएगा, एक एक्स एक एक्स, यहाँ पे दो एक्स हो गया, इधर दो एक तीन हो गया। और यहाँ से x का मान निकालेंगे तो आपका क्या हो गया, तीन बटा यहाँ पे दो हो गया x का मान। और ये वाला जो मान था समीकरण एक में भर दीजिए, समीकरण एक जो था ये रख ली, उठा लिए और समीकरण एक में हम x के मान कितना दो बटा तीन भरे और ये दो बटा तीन दो में से जाके उधर घट जाएगा तो y का मान निकल जाएगा। कैसे निकाले हैं देखिए, y बराबर तो यहाँ पे दो दूना कितना हो जाएगा चार, चार में से तीन घटेगा तो कितना आएगा एक बटा दो, यानी कि हमें x का मान तीन बटा दो और y का मान हमें एक बटा दो, यही इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। अब आगे देखते हैं अगला सवाल, ये देखिए तो अगला सवाल देखिए बोला है कि एक आयत की लंबाई कितना है, एक बटा तिगुना कम कर दिया जाए और उसकी चौड़ाई में एक बटा तिगुना बढ़ा दिया जाए तो क्षेत्रफल निम्नलिखित में कमी क्या आएगी। ठीक है, तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, क्षेत्रफल में परिवर्तन के लिए ये उसमें से अगर ये क्या बोला था कि उसके आयत लंबाई में एक कम करना था और लंबाई में एक बटा तीन कम करना था और चौड़ाई में आपका एक बटा तीन क्या करना था, बढ़ाना था। तो हम उसको एक मानकर कर रहे हैं, एक मान लेते हैं कि लंबाई या चौड़ाई एक है हमारा, ठीक है, या एक पर मानकर कर रहे हैं तो एक माइनस एक बटा तीन हो जाएगा। एक बटा तीन क्या करना था, कम करना था, कम करना था ना, तो एक बटा क्या हो जाएगा तीन, उसमें से माइनस हम कर दिए। ठीक है, उसके बाद क्या किए हैं, उसके बाद फिर बोल रहा था कि उसकी चौड़ाई कितना एक बटा तिगुनी बढ़ाना था, तो चौड़ाई में एक बटा तीन क्या करना है, बढ़ा दिए एक में। तो यहाँ पे सोल्व करिएगा तो इसका आ जाएगा दो बटा तीन, ये तीन एकम चार, तीन एक चार, चार बटा तीन हो जाएगा यहाँ। और इसको दोनों को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार दूना आठ, तीन तीन नौ, इतना आ जाएगा। और क्षेत्रफल में कमी निकालना है तो ये जो क्षेत्रफल आ गया इसमें से हमें एक कम, एक में से इसको कम कर देंगे तो क्षेत्रफल में कमी कितना हो जाएगा भाई, एक बटा नौ इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो क्षेत्रफल में कमी कितना हो जाएगा, एक बटा नौ, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो गया। आगे देखते हैं ये वाला सवाल, ये बोल रहा है कि एफ एक्स का मान जब पी एक्स स्क्वायर प्लस सात है तो पी थ्री पच्चीस दिया है तो पी का मान, सॉरी एफ थ्री पच्चीस दिया है तो पी का मान क्या होगा। तो ये तो बहुत ही आसान है, आसानी से आप बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए पी एक्स दिया है तो यहाँ पे पी एक्स के जगह पे थ्री दे दिया है, मतलब एक्स के जगह आपको थ्री भरना है, क्या भरना है, थ्री भर देना है। और इधर आपका पी और यहाँ पे एक्स के जगह पे थ्री भरेंगे तो थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो नौ हो जाएगा, प्लस यहाँ पे सात है तो सात रख दीजिए।
और ये पी से एफ थ्री का मान कितना दे रहा है, पच्चीस, तो यहाँ पे पच्चीस लिख देंगे आप, ठीक है। और इधर क्या हो जाएगा, नौ में पी से तो नौ पी हो जाएगा और इधर प्लस सात हो जाएगा। ये सात अब इधर आके पच्चीस में से घट जाएगा, तो जैसे ही सात पच्चीस में से घटेगा तो इधर अठारह बचेगा और इधर नौ पी, और ये नौ से काटेंगे इस अठारह को दो बार में कट जाएगा, यानी पी का मान कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। यानी पी का मान कितना आ जा रहा है हमारा, तो दो आ जा रहा है, तो दो ऑप्शन नंबर बी आंसर हो गया। आगे बात करते हैं ये वाला कि बोल रहा है कि दो सौ एक बेची गई दो सौ लॉटरी है, है ना, उसके टिकटों में से दस गो टिकट में इनाम है, तो यदि मोनिका ने एक टिकट खरीदी जो इनाम वाली टिकट है उसमें जीतने की प्रायिकता क्या होगा। तो देखिए इसका प्रायिकता निकालने का फॉर्मूला होता है, क्या होता है कि जो घटनाएं होती है ऊपर लिखना है, तो घटना कितना है, इनाम वाला टिकट खरीदना है तो इनाम वाला टिकट क्या था दस गो, और टोटल संभावना कितना था, टोटल लॉटरी कितना था दो सौ। अब इसी को आप काट छाट करिए, एक सोना से एक सोना गया, एक बटा बीस हो गया। अब जब जैसे ही आप एक में बीस से भाग देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, जीरो दशमलव जीरो बीस पच्चीस सौ होता है ना, हम्म, पाँच हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो पाँच आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में आंसर है। आगे बात करते हैं ये वाला, ये वाला बोल रहा है कि उन बिंदुओं का कौन सा, निम्नलिखित बिंदुओं में से कौन सा बिंदु इतना के, के ग्राफ पर स्थित नहीं है, स्थित नहीं है वाला देखना है, चेक करना है। तो ये देखिए अगर हम x के मान यहाँ जीरो भरते हैं, ठीक है, और y का मान यहाँ पे हम छः भरते हैं, ठीक है, तो छः दूना इधर बारह हो जाएगा, तो यानी इधर भी बारह इधर भी बारह, यानी कि ये तो हो जाएगा, ये ग्राफ पर बिंदु हो जाएगा, ठीक है। इसको देखते हैं, अब दूसरा वाला चेक करते हैं ऑप्शन, ये देखिए दो रखेंगे x के जगह तो तीन दूना यहाँ पे छः हो जाएगा, ये तीन रखेंगे यहाँ पे y के जगह तो तीन दूना यहाँ भी छः हो जाएगा, और दोनों को जोड़ेंगे तो बारह हो जाएगा, जो कि बारह के बराबर हो जाएगा, तो ये भी आपका तो हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा। और इसको चेक करते हैं, यहाँ पे आप माइनस एक्स के जगह पे आप कितना रखेंगे, माइनस दो रखेंगे, तो माइनस तीन दूना कितना हो जाएगा, माइनस छः, और यहाँ पे वाई के स्थान पे यहाँ पे माइनस तीन रखेंगे तो माइनस तीन दूना छः, और माइनस छः माइनस छः कितना हो जाएगा, माइनस बारह, जो कि बारह के बराबर नहीं है, तो ये वाला आपका ग्राफ पर नहीं बिंदु होगा। तो यही आपसे पूछा गया था कि ग्राफ पर कौन स्थित नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा। आगे देखते हैं ये वाला, ये वाला देखिए कॉस कॉस स्क्वायर इकतीस प्लस कॉस स्क्वायर कितना है, उनसठ, ठीक है। तो इसको जैसे ही आप चेंज करिएगा, ठीक है, नाइन्टी में से घटाइएगा ना, कॉस स्क्वायर आपका नाइन्टी माइनस कितना घटाइएगा, उनसठ को घटाइएगा तो ये इकतीस आ जाएगा, और इसको आप ऐसे ही छोड़ दीजिएगा, कॉस स्क्वायर कितना उनसठ ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। तो आपको पता होगा कि कॉस स्क्वायर नब्बे माइनस थीटा का हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, तो साइन स्क्वायर थीटा का जगह कितना है उनसठ, और फिर इधर आपका कॉस स्क्वायर कितना था उनसठ था, तो कॉस स्क्वायर उनसठ साइन स्क्वायर उनसठ प्लस कॉस साइन स्क्वायर उनसठ प्लस कॉस स्क्वायर उनसठ कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो इसका आंसर मारिए आपका ऑप्शन नंबर ए।
अब इसमें तो देखिए कह रहा है आंकिक मानों का योग निकालना है, आठ और पाँच का आंकिक मानों का योग निकालना है, बहुत सिंपल है। तो देखिए ये आठ है, इसका आंकिक मान भी आठ ही होगा। ये पाँच का भी बोल रहा है तो पाँच का भी आंकिक मान पाँच ही होगा, आंकिक मान मतलब वही हो जाता है। और दोनों का योग मतलब जोड़ दीजिए तो आठ पाँच कितना हो गया तेरह, तो ऑप्शन तेरह कहाँ है, हाँ ऑप्शन नंबर ए ही इसका आंसर हो गया। अब देखिए ये वाला सवाल देखिए, ये बहुत ही आसान सवाल है, आसानी से बना सकते हैं। साइन कॉस दिया है, ठीक है, साइन नब्बे माइनस थीटा करते हैं तो कॉस आ जाता है, कॉस नब्बे माइनस थीटा करते हैं तो साइन आ जाता है, और दोनों का अगर योगफल अगर नाइन्टी है तो इसका मान एक हो जाएगा, ठीक है। और ये ये साइन कॉस है ना, साइन का नब्बे माइनस थीटा करते हैं तो कॉस आता है, और कॉस नब्बे माइनस थीटा करते हैं तो साइन आता है। अगर दोनों का थीटा अगर जोड़ने पर नाइन्टी हो रहा है तो इसका भी मान एक हो जाएगा। ये दोनों को जोड़ेंगे तो आंसर हो जाएगा दो। तो एकदम सीधा सीधा इसका आंसर आपका दो, ऑप्शन में कहीं नहीं दिख रहा है, इसलिए इनमें से कोई नहीं उत्तर, ठीक है। तो आप देखिए अगला सवाल ये बोल रहा है समानांतर श्रेणी में, श्रेणी में आपका ये वाला जो दिया है तीन आठ तेरह अठारह तेईस डॉट डॉट का पचासवां पद निकालिए। तो यहाँ पे जौन सा पद कहेगा उसमें क्या हो जाएगा, ए को कम डी लगा के लिख देते हैं, ए प्लस पचासवां डी बोल रहा है, पचासवां पद, तो ए प्लस उनचास डी लिखिएगा, ठीक है। अगर पचासवां कहेगा तो ए प्लस उनचास डी, दसवां कहेगा तो ए प्लस नौ डी, ऐसे ए को कम हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए का वैल्यू कितना दिया है तीन, तो तीन भर दीजिए, प्लस उनचास, और डी का मान कहाँ, देखिए ये दो पदों का अंतर होता है, तो ये देखिए आठ और तीन का डिफरेंस कितना होगा तीन, आठ और तीन का डिफरेंस कितना आएगा पाँच आएगा, सब में पाँच पाँच को बढ़ रहा है यानी कि डी का मान पाँच आएगा। अब ऐसे सोल्व कर लीजिए तो तीन और नौ पच्चे पैंतालीस, चार पच्चे बीस हजार चौबीस है ना जी, बीस हजार चौबीस होता है। अब ये दो सौ पैंतालीस में तीन को जोड़ दीजिएगा तो दो सौ अड़तालीस आ जाएगा। तो सीधा सीधा इसका आंसर आपका हो जाएगा दो सौ अड़तालीस। कहाँ दिख रहा है, हम्म कोई भी ऑप्शन नहीं है तो इसका इनमें से कोई नहीं इसका उत्तर होगा, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल की बात करते हैं, ये वाला, ये वाला बोल रहा है दोस्तों कि 150 मीटर ऊंची एक मीनार है और वाहन की दूरी है ना, मीनार से वाहन की दूरी ज्ञात करना है। यदि वाहन का अवनमन कोण कितना बना है, 45 का बना है। तो ये तो बहुत आसान पूछ दिया है। ये देखिए ऐसे एक मीनार हो गया और ये मीनार से यहाँ पे एक कोई गा, गाड़ी है और इससे यहाँ से यहाँ से कोई देख रहा है इस वाहन को, तो यहाँ इसका अवनमन कोण बन रहा है। तो पहले हम इसको ऐसे लिख लेते हैं और यहाँ पे अवनमन कोण कितना बन रहा है, 45 का बन रहा है। तो ये जो 45 का बन रहा है ये एकांतर कोण से यहाँ पे 45 के बराबर यहाँ पे हो जाएगा, ये 45 यहाँ हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बोला था कि इसकी ऊंचाई दिया है मीनार का 150, ठीक है। तो बोल रहा है कि ये वाहन की दूरी निकालिए, तो आपको पता होगा कि ये जब टेन पैंतालीस, यहाँ पे जब भी पैंतालीस हो तो ये वाला लंब और ये आधार दोनों बराबर हो जाता है। तो ये पैंतालीस है तो ये भी आपका क्या होगा, पैंतालीस ही आ जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि टेन पैंतालीस के मान एक होता है और ये जब आप तिरछा तिरछी गुना करिएगा ना तो वो क्या आ जाएगा, वो भी बराबर आ जाता है। जब भी पैंतालीस दिखे तो यहाँ पे लंब और आधार बराबर कर लीजिएगा, यानी 150 है तो भी आपका 150 पचासी हो जाएगा। तो ऑप्शन में कहीं नहीं दिख रहा है, तो इसलिए इनमें से कोई नहीं इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही आसान है, ठीक है। तो यहाँ पे टेन पैंतालीस का बात बोल दिया था तो भी आपका पैंतालीस ही हो जाएगा। तो इसका आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, एक सौ पचास ही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। आगे देखते हैं ये वाला सवाल देखिए, कह रहा है कि एक बिजली के खंभों का उन्नयन कोण तीस डिग्री है, उसको बढ़ा के साठ डिग्री किया गया है। उसे देखने वाला एक व्यक्ति आरंभिक स्थिति से तीस मीटर है ना खंभे की ओर बढ़ता है तो खंभे की ऊंचाई क्या होगा। तो देखिए इसको सॉल्व करके दिखाते हैं आपको। तो देखिए यहाँ पे हमने इसका सॉल्यूशन भी कर दिया है 145 का, देखिए है ना आपका जो सॉल्यूशन करके हमने बताया था ना कि भाई कितना आया था 150, तो वो आ गया। अब देखते हैं 146 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। ये देखिए आपका एक मीनार हो गया, ये ना बोला था क्वेश्चन में। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे बना दिया भाई, ठीक है, एक त्रिभुज। अब यहाँ पे करना क्या है, उसमें बोला था कि भाई एक बिजली के खंभा था, ये देखिए बिजली का खंभा, इसको मान लीजिए, ठीक है, और इसका उन्नयन कोण पहले 30 का बन रहा था यहाँ से, ठीक है भाई। उसके बाद में बोल रहा था कि आपको क्या, जैसे ही 30 को बढ़कर कितना हो जा रहा था, 60 डिग्री का जब कोण बनाने लग रहा था, 30 बढ़कर 60 का कोण जब बन रहा था तो वो कितना दूरी पर जा रहा था, कितना दूरी पर, तो भाई 30 मीटर की दूरी के पर आगे बढ़ जाता था तब होता था। ये 30 मीटर की दूरी यहाँ से यहाँ तक 30 मीटर की दूरी बढ़ जाता था तो हो जाता था, ठीक है। तो वही हमने लिख दिया है। अब बोल रहा था कि भाई खंभे की ऊंचाई क्या तक ये निकालना है आपको, सिंपल। इसको हमने एक्स मान लिया, इसको हम एच मान लिए हैं और हम बना लेंगे। तो पहले हम इस त्रिभुज को ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखिए साठ डिग्री है, तो ये आपका लंब आई बटा में आधार हो जाएगा। टेन थीटा ले लेंगे, टेन साठ ले लेंगे, तो वही हो गया है। देखिए टेन साठ लिए हैं तो ये लंब ऊपर एच या नीचे एक्स। अब टेन साठ के मान होता है रूट थ्री और रूट थ्री। अब यहाँ से बटा एक लगा के तिरछा गुना करेंगे तो एच में एक्स है तो एच हो गया, और रूट थ्री में एक्स है तो रूट थ्री एक्स, यानी एच बराबर रूट थ्री एक्स हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक बार बड़ा त्रिभुज ले लेंगे, एक बार ये वाला त्रिभुज बड़ा वाला ले लेंगे, ठीक है। तो बड़ा वाला त्रिभुज में साठ तीस ले लेंगे, तीस का कोण लेंगे तो ये लंब हो जाएगा, ये आपका एच, और आधार में क्या हो जाएगा एक्स प्लस तीस हो जाएगा पूरा, ठीक है। तो एच बटा एक्स प्लस तीस हो जाएगा और ये टेन तीस ले लेंगे तो, ठीक है। तो वही हम देखिए लिए हैं यहाँ पे देखिए, तो टेन तीस लिए हैं तो एच बटा क्या हो गया एक्स प्लस तीस, और यहाँ पे जैसे ही इसका तीस का मान भरे हैं टेन तीस का तो एक बटा रूट थ्री और एक बटा रूट थ्री भर के तीछा तीछी गुना किए हैं तो एक में इस दोनों से गुना किए तो दोनों ऐसे ही उतर गया, एच रूट थ्री में एच से तो रूट थ्री एच हो गया। और हम क्या किए हैं यहाँ पे उसके बाद क्या किए हैं, इसको हम ऐसे ही छोड़ दिए हैं रूट थ्री, और एच का मान जो था हम यहाँ पे लिख देंगे, एच का मान कितना रूट थ्री एक्स। देखिए कहाँ से, तो देखिए एच का मान यहाँ से समीकरण एक से देख रहे हैं, एच के जगह पे रूट थ्री एक्स हमने भर दिया है, तो वही हमने लिखा है भाई, एच के जगह रूट थ्री एक्स। ये रूट थ्री में रूट थ्री से करेंगे तो क्या हो जाएगा तीन एक्स हो जाएगा, इधर आपका इतना एक्स प्लस तीस हो गया। अब इसको आगे बढ़ाए हैं तो एक्स थ्री एक्स को हाँ एक्स वो हाथ ले जाके घटा देंगे तो टू एक्स हो जाएगा, यहाँ तीस। अब हम क्या करेंगे, दो से जैसे ही भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा एक्स का मान पंद्रह हो जाएगा, ठीक है भाई। तो पंद्रह, अब जब एक्स का मान पता चल गया तो हम समीकरण एक से उठा लेंगे। अब ये समीकरण एक जो था हमारा कितना आया है, ये एक देख रहे हैं एच बराबर रूट थ्री एक्स, तो वही हमने लिख दिया है यहाँ पे।
एच बराबर रूट थ्री एक्स और एक्स का मान जो आया है पंद्रह, यहाँ पे पंद्रह भर दिए तो हमारा अब आ गया आराम से ये पंद्रह को पहले लिख दिया रूट थ्री, यानी पंद्रह रूट थ्री एच का मान आ गया, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों, पंद्रह रूट थ्री, पंद्रह रूट थ्री, तो ऑप्शन नंबर इसका, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा पंद्रह रूट थ्री। अगला सवाल देखते हैं, ये वाला देखिए बोल रहा है भाई कि भाई एक प्लस टेन ए और एक प्लस टेन बी बराबर दो है, तो टेन ए प्लस बी कितना होगा। तो हम इसमें क्या करेंगे, टेन ए की जगह कुछ भर देते हैं, अब बी की जगह भर के देखते हैं, अगर दो आ जाएगा तो सिंपल बन जाएगा आराम से काम। तो टेन ए की जगह अगर आप पैंतालीस मान लेते हैं तो टेन पैंतालीस के मान कितना होता है एक, तो ए का एक कितना हो जाएगा दो, ठीक है। और यहाँ पे टेन बी के जगह पे अगर आप कितना मान लेते हैं जीरो डिग्री मान लेते हैं, तो टेन जीरो के मान कितना होता है जीरो हो जाता है, तो एक में जीरो जोड़ेंगे तो एक आएगा और ये दोनों को गुना करेंगे तो दो आ जाएगा, मतलब ये सेटिस्फाइड हो जा रहा है, ठीक है। तो हम एक को आप पैंतालीस ले लेते हैं, एक को जीरो ले लेते हैं, तो हमें ये सेटिस्फाइड हो जा रहा है। तो इसके हिसाब से हम ए के जब हम पैंतालीस ले रहे हैं, बी का मान हम जीरो ले रहे हैं, तो यहाँ पे भर के देखते हैं, तो ए का मान अगर पैंतालीस करेंगे या बी की जगह जीरो, तो पैंतालीस में जीरो जोड़ेंगे तो कितना आएगा पैंतालीस, और टेन पैंतालीस का मान कितना हो जाएगा दोस्तों एक हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए आंसर हो गया, ठीक है। आगे देखिए, समानांतर श्रेणी में दस संख्याओं का योग इतना है, तीसरी संख्या आपका उन्नीस है, तो पहली संख्या क्या होगा, देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो अब देखिए इसका आंसर कैसे है, तो दस संख्याओं का क्या बोला था, दस संख्याओं का योग दिया था ना, यानी एस दस दिया था इतना। हम क्या करेंगे, एस एन का सूत्र लगा देंगे, N by two, two A plus N minus one into D होता है ना भाई, और ये जो दिया है लिख दिए, तो एन के जगह कितना भर दिए हैं दस, ठीक है, और टू ए, एन के जगह हम यहाँ पे भी दस भरे हैं और इसको यहीं छोड़े हैं। अब इसको पाँच बार में फिर पाँच से इसको काटे हैं तो अठहत्तर है टू ए, इसको घटाएंगे तो नौ डी और यहाँ पे अठहत्तर, समीकरण एक कर लिए, ठीक है। इसी तरह से आपका बोला था कि ए थ्री यानी कि देख रहे हैं तीसरा जो संख्या था आपका कितना दिया था उन्नीस, तो ए प्लस टू डी लिख सकते हैं को कम करके, ठीक है, बराबर उन्नीस, समीकरण दो मान लेते हैं इसको, और दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। दोनों को सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए इसमें दो से गुना मार दिए हैं और इसमें हम किसमें कितना से गुना मार दिए हैं, इसमें नौ से गुना मार दिए हैं, ताकि दोनों का डी वाला मान मान बराबर हो जाए। इसमें दो से गुना और उसमें नौ से गुना करके देखिए इसमें जो नौ सटल है इसमें गुना मार दिए, इसमें जो दो सटल है इसमें दो से गुना मार दिए हैं, और दोनों को घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा। देखिए दोनों को घटाए हैं, समीकरण एक माइनस दो घटाए हैं और लिख देंगे नौ से गुना मार के। तो देखिए कैसे नौ से गुना, इसमें किससे, इसमें हम दो से गुना मारे हैं तो दो दूना चार ए, नौ दूना अठारह, अठहत्तर दूना कितना हो जाएगा, उसको हमने गुना करके यहाँ पे लिख दिया है। देखिए ठीक है, चार अठारह ये अठहत्तर दूना एक सौ छप्पन। फिर इसमें हमने दूसरा वाला में दो से नौ से गुना किया, नौ से, तो नौ ए, नौ दूना अठारह डी और उन्नीस उन्नीस नौ इकहत्तर से एक, एक सौ इकहत्तर, तो यही हमने लिख दिया है।
और घटाया है तो चिन्ह सबका बदलेंगे, ये प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस। अब ये दोनों कट जाएगा प्लस माइनस घट के, और ये आपका घटेगा चार ए में से नौ गो ए तो माइनस पाँच ए हो जाएगा, और इधर भी इसमें से उल्टा घट रहा है तो इधर माइनस पंद्रह आएगा, और माइनस माइनस प्लस हो गया, पाँच से काट दिए तो तीन बार में आ गया, यानी ए का मान आ गया तीन, आंसर हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर देखिए कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका थ्री आ गया है ना, है ना। अब आगे देखते हैं अगला सवाल, ये देखिए, तो आगे देखते हैं अगला सवाल क्या बोला है दोस्तों। बोला है कि दो, यहाँ पे देखिए एक कलश है, उसमें तीन गो लाल है, दो गो हरा है, चार गो पीला है, छह गो नीली गेंद है, ये सब टोटल गेंद हो गया। अब आपका कह रहा है कि इसमें से दो गोलियां बेहतरीन उठाई जाए तो दोनों के या तो लाल या तो हरे होने की संभावना ज्ञात करना है, ठीक है, प्रायिकता निकालना है मतलब उसका, ठीक है। तो आपके यहाँ पे क्या है, तीन गो लाल, तीन गो और दो गो, पांच गो, पाँच और चार नौ, नौ और छः पंद्रह, ओके। तो नौ पंद्रह हो गया। अब इसको सवाल को कैसे सेट करना है, कैसे बनाना है, देखिए बताते हैं आपको। तो देखिए हमने यहाँ पे कुल संभावना कैसे निकाला है, टोटल पंद्रह गो था ना, पंद्रह गो गेंद था, उसमें से दो गो गेंद निकालना था। तो इसको अब जब हम सोल्व करेंगे तो पंद्रह गुने चौदह बटा दो कर देंगे, काटेंगे तो भाई सात गुना चौदह यानी पंद्रह सौ एक सौ पाँच, यानी एन एस का माने यानी कुल संभावना एक सौ पाँच आएगा, ठीक है। इसी तरह से आपका देखिए हम एन ई निकाल रहे हैं, अब घटना घटना निकाल रहे हैं ना, तो उसमें क्या बोला था दोस्तों, तो वहां पे बोला गया था, यहाँ पे क्या बोला था कि इसमें से आपको क्या क्या निकालना था, कौन कौन सा था, या तो लाल निकालना था या तो हरा निकालना था। तो लाल कितना था, तीन गो, तो तीन गो में से दो गो निकालना था, और हरा क्या गो था, दो गो था, तो दो गो में से दो गो चुनना था, ठीक है। ऐसे ही कर, कर दिए हैं तो क्या हो जाएगा, तीन गुने दो बटा दो काटेंगे तो यहाँ पे तीन आ गया, इसको दो गुने एक यानी बटा में दो करेंगे, काटेंगे तो एक हो जाएगा, यानी कि कुल मिला के यहाँ पे कितना हो जा रहा है, चार हो रहा है। और इसका प्रोबेबिलिटी निकाला है तो एन ई बटा एन एस यानी चार बटा एक सौ पाँच, इसका ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी एक सौ चार बटा, अरे सॉरी चार बटा एक सौ पाँच। आगे देखते हैं, ये देखते हैं पचास नंबर, एक सौ पचास नंबर, ये लास्ट सवाल है कि दो गोलियां बेहतरीन उठाई जाती है तो दोनों के हारा होने की संभावना निकालना है, हारा होने की प्रायिकता निकालना है। देखिए कैसे, तो हमने ऊपर बता ही दिया था कि एन एस कुल कितना निकाले थे, 105 आया था एन एस कुल संभावना, और एन ई निकालना है तो दो आपको हारा निकालना था, दोनों के दोनों हारा, हारा दुए गो था तो दो गो में से दो करेंगे तो इसका सोल्व करेंगे तो एक आ जाएगा। देखिए दो गुने एक यानी बटा दो काटेंगे तो एक आ जाएगा, ठीक है। ऐसे भी दोनों बराबर होता है तो एक ही हो जाता है, तो एक हो गया। अब इसका प्रायिकता निकालेंगे तो एन ई बटा एन एस यानी कि एन ई का मान कितना है एक और एन एस का मान कितना था एक सौ पाँच, तो एक बटा एक सौ पाँच आंसर, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा एक बटा एक सौ पाँच, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो गया। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, है ना। आपके लिए मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा कि और जल्दी जल्दी वीडियो लाएं और इसको जल्दी को जल्दी से जल्दी इस सेट को कंप्लीट करें। और हम इसके बाद में दूसरा सेट जो है कौन सा आपका है, जो किरण पब्लिकेशन का, उसको भी हम सॉल्यूशन कराएंगे, ठीक है। तो बस मेरे साथ बने रहें। पहले पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को घंटी को दबा दीजिएगा ताकि इस तरह से आपका वीडियो मिलता रहे और आप अपना, आप अपना तैयारी अच्छी तरह से करते रहेंगे, ठीक है।